मैं रावल कुमार स्वागत है आपको बरने लेजुकेशन के इस यूटूब चैनल में और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि विहार सिविल कोट में किस फॉंट पर हिंदी टैपिंग होगा इंग्लिस का तो सब को पता होता है कि कोई फॉंट एक पार्टिकुलर नही के कारण से इसले टब है न क्यूंकि जो वरड़ पर मिनिट है वह एक्ट्र में 활ब पर मिनिट है है जैसा कि हम पिछले विडियो में बात कर चुके है už सजन pertama में क्या Anytime होता तो आज किके हम यह बात कर रहे हैं है कि अगर बिहार सिविल कोड की आप त्यारी कर है अगर बिह किस फॉंट पर सीख रहे इस चीज़ को पहले आप किलियर कर लीजिए देखिए हम यह नहीं कहेंगे कि जो बिहार सिविल कोट का नोटीस है ना उसमें साफ तोर पर यह बात लिखा गया कि किस फॉंट पर टाइपिंग होगा यह बिल्कुल भी मेंशन नहीं है यह नोटीस आ रेकें और हाइक कोट के जो एक्साम हुआ है अगर आप हाईकोट के नोटीस ड़ाटा इंट्री ओपरेटर का अगर आप देखना चाहतें तो गूगल सर्च कीजिए कि मतलब पॉतल्टा इंट्री ओपरेटर मतलब टाटी ओपरेटर कम टाइपिस्ट वाला जो था वेकरंस के कीवोड का मंगल को ही दाल रहते हैं इस तरह से करके अलग परकार के आते हैं उसमें सबसे ज्यादा ना व्ला ज्यादा फेमजी को नहीं मंगल रहेबॉंट का नाम है और उसमें चलियर होता है कि नावता यहां से the करने का प्रियास करेंगे कि किस फॉंट पर टाइपिंग होगा जिसके लिए हम लोग के लिए और आप लोग के लिए वो चीजे जानना आसान होगा इदम किलियर तोर पे ठीक ना लेकिन अगी अभी अगर हम आपको हम और एकस्पयियन्स के अधार पर बता तो रहां बंटॉN पर ही टाइपिंग होगा च्कि पटना हे जो है ना वो किसे पर लिए है टृविंट यह पिलिया ठीक के अब आप यह कहेंगे कि फिर रह पे रुकरतिए देव देदे तो यह चीजे तब तक हम यह नहीं करें कि मेरे पास अभी सबूत है और हम बोले और हम मतलब बढ़ा चड़ा के बोलने वाले हैं नहीं कि मतलब जो मनाया सिर्फ बोल देंगे वह नहीं कर सकते हैं ठीक है तो जो नोटिफिकेशन में लिखा गया है उसी के अधार पर हम आपको सम करण का तरीका भी सम होता नीचे वाला जो रोता उसमें भी सेम है और मतलब कुर्तीदेव में आर मतलब रवइंट appliance गेल में भी सेवे उपर का qw e rt बाला जो रो है उसमें भी मतलब रेविंटन गेल में सेम है और मतलब क्या बोलते हैं कि कुर्टी देव में सेवे लेकिन जो उपर में नमबर की से होता है वो सिर्फ चार-पांच बदला है तो यह बहुत बढ़ी बात नहीं है आप लोग के कुर्टी देव में और रेविंटन गेल में फर्क क्या है इस चीज़ को समझे कुर्टी देव में क्या होता है कि जब भी हम को चीज़ें को ऐसे वाड लिखते हैं जिसमें कि कोई ऐसे सिंबल यूज हो रहे हैं जो यह डायरेक्ट दोर पर किसी मतलब किसे यूज नहीं किय देजाता है उसके लिए हम लोग सोटकट की कra परियोग करते हैं सेमी चीजें रविंटन गेली की में 55 बनाय जाता है मतलब कि दी उतर लिखने के लिए हम लोग कुर्ते दे में code का प्रियोग करते हैं तो code में code use करने में और इसमें बनाने में मात्रे एक चीज़ का अंतर है इसमें थोड़ा सा है मतलब एक से दो दिन समझदारी से आपको समझना पड़ेगा कि हम कैसे किसी की को बनाते हैं मतलब कैसे कोई word सब्द को बनाते हैं ठीक है और कुरती दे में कुछ समझने की जवरत नहीं बस आपको याद रखने की जवरत है तो इसमें समझ की जवरत है और उसमें याद रखने की जवरत है और बाकी कोई अंतर नहीं है और बहुत ज़्यादा word की भी अंतर नहीं है तो बुक कौन से चाहिए, सॉफ्टियर कौन से यूज़ करना, वो सबी चीज़ है, दूसरे वीडियो में आपर रो और रो और रो दोनों complete कर देंगे, और तीसरो वीडियो में हम shift के साथ का यूज़ करना बता देंगे, तो बाकी का और जो मतलब 5-6 वीडियो रहेगा, उसका य वीडियो के अंतरगा, हम आपको typing, English typing सिखाने के साथ, हम आपको ये भी सिखा देंगे, कि error कैसे कम करना है, और हम आपको ये भी सिखा देंगे, कि हम shift का use comfortable तरीके से कैसे करते हैं, देखिए, आप लोग में से जो भी हमारा वीडियो देख रहे हैं, आप लोग से एक request है, क अगर आपको हिंदी typing बढ़िया करना है, तो उससे पहले एक typing आपको अच्छा करना होगा, वो है shift के साथ English को use करना, अगर आप English typing में, अगर shift का use बहुत अच्छे से कर लेते हैं, और मतलब shift के साथ जितना अच्छा से use कर लेते हैं, उतना अच्छा आपको हिंदी typing होगा हाँ, ये बात भी सच है कुछ लोग के लिए, मतलब exception case है, लेकिन एक बात बताते हैं कि कुछ लोग direct हिंदी शुरू किये हैं और हिंदी भी अच्छा है, तो ऐसा exception case होता है, exam बला में exception वाला आदमी नहीं चलता है, वहाँ पर average आज में चलता है, जिनको सही से सभी का हम बता रहे हैं, तो कि 15 पेज का उसका notification है, छे नमबर पेज में जाए, और 6 नमबर पेज में नीचे में दिया गया है, शाब तर पर नोट में एक बात लिखा गया, आप उस चीज को पढ़ लिजे, इसमें कहीं से कोई confusion बला बात ने, और a screen shot भी आपके screen पे दिख भी आप उस चीज से भी आप अंताजा लगा लिजे, ठीक है, कि मतलब English टाइपिंग और Hindi टाइपिंग जो Civil Code में होगा, वो क्या होगा, और Civil Code के जो टाइपिंग के फॉर्मेट है, वो बिल्कुल पतना High Code की तरह ही है, तो उसी तरह से ही होगा, और तक्तिवर एक्जाम जो भ सकता है, या फिर कोई ऐसा विडियो जो आपको अच्छा हो सकता है, नहीं लगता होगा, बट वो किसी के काम के लाइक होगा, तो अप्लीस आप अपने कॉंटेक्ट लिस्ट में, वाट्सअप पे, या फिर जहां भी सेयर करने के आपके पास माद्यमों, प्लीस सेयर करें और सपूर्ड करें, मिलते हैं अगले वीज़